दोस्तों, English Medium School में पढ़ाने वाले टीचर्स के लिए, खास तौर से जो नए टीचर्स हैं उनके लिए ये वीडियो बड़ी ही यूजफुल साबित होने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो के अंत तक बने रहें और वीडियो कैसी लगी ये जरूर कमेंट करके बताएं। अगर आपको वीडियो अच्छे लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। आइए शुरू करते हैं एक एक करके। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल के लिए नए हैं सो प्लीज पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरे वीडियोस के लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक समय से पहुंच सके। और अगर आपने कर लिया है तो thank you. चलिए शुरू करते हैं बिना टाइम के वेस्ट किए हुए। दोस्तों, पहली चीज जो आपको सबसे ध्यान लगा के सुनना है, देखना है, वो ये है कि वो अलग अलग सिचुएशंस जिसके लिए आपको डायरी में कंप्लेन लिखवाना है। क्योंकि आज की वीडियो ऐसे कई सारे कमेंट आ रहे थे कि सर ऐसा कोई टेक्निक बताएं कि हम डायरी बच्चों को लिखवा सके, English Medium School में डायरी कैसे लिखवाएं, ये आज की हमारी टॉपिक होगी। तो चलिए मैं फटाफट वो सारे सिचुएशंस आपके सामने रखता हूं जिनके लिए आपको डायरी में कमेंट लिखने की जरूरत होती है या कंप्लेन लिखने की जरूरत होती है। तो सबसे पहली चीज जो हमें आपको बतानी है वो ये है कि यदि बच्चे की राइटिंग पुअर है तो क्या लिख सकते हैं। Please improve your writing, आपको लिखना होगा प्लीज इंप्रूव your writing, या आप ये भी लिख सकते हैं please write neat and clean. अब दूसरी चीज जो आपको जाननी है वो ये है कि अगर बच्चे की फीस नहीं जमा है तो क्या आप कमेंट लिखेंगे उनकी डायरी में। आइए देखते हैं। प्लीज सबमिट your फी, ऐसा भी लिख सकते हैं प्लीज डिपॉजिट your फी, या कभी कभी टाइम बाउंड आप दे सकते हैं तो उसमें लिखेंगे please deposit your fee by Monday, या ऐसे भी लिख सकते हैं please deposit your fee on Monday. अब दूसरी चीज जो आपको जाननी है, इन केस कभी फीस की वजह से एग्जामिनेशन कंडक्ट नहीं हो पाते हैं तो अगर एग्जामिनेशन कंडक्ट होना है उसके लिए क्या आप लिखेंगे, examination will not be conducted without fee. आपको लिखना था examination will not be conducted without fee, या ऐसे भी लिख सकते हैं without fee exam will not be conducted, या ऐसे भी लिख सकते हैं without no dues exam will not be conducted. अब आपको दूसरी कमेंट नोट करनी है, अगर बच्चा किसी सब्जेक्ट में ज्यादा वीक है तो उसके लिए पेरेंट्स के नाम कमेंट लिखेंगे, वो क्या होगा। Dear parents, your son और daughter is very weak in maths, science और व्हाटएवर सब्जेक्ट आप नाम लिख देंगे। तो क्या लिखा आपने, dear parents, your son और daughter is very weak in maths, so please pay an extra attention. अब ऐसे ही आपको दूसरा कमेंट तैयार करना है।
यदि बच्चा टाइम से नहीं आ रहा है तो उसकी डायरी में आप लिखवा सकते हैं कम टाइमली, या ऐसे भी कह सकते हैं कम इन टाइम, या ऐसे भी कह सकते हैं late comers will not be accepted, या बिल्कुल शॉर्ट लिख सकते हैं आफ्टर 9 o'clock no entry. यदि बच्चे का यूनिफॉर्म में कोई खराबी है, प्रॉपर नहीं है, तो आप उनकी डायरी में ऐसे लिख सकते हैं please come in proper uniform, या ऐसे भी लिख सकते हैं पुट your tie properly, या ऐसे भी लिख सकते हैं change your shirt, your shirt is fade up. अब आपको देखना है यदि कोई बच्चा ऐसा है जो होमवर्क कंप्लीट नहीं करता है, ऐसे ही स्कूल में आता है, तो आप फिर उनकी डायरी में कंप्लेन क्या नोट कर सकते हैं, सीख लें। प्लीज कंप्लीट your homework, या ऐसे कर सकते हैं don't miss to complete your homework, या आप ऐसे भी लिख सकते हैं don't forget to complete your homework, या ऐसे लिख सकते हैं complete your homework anyhow, complete your homework anyhow. अब आपको देखनी है यदि गार्जियन से कंप्लेन करना हो तो आप ऐसे लिखेंगे help your wards to complete homework, dear parents please help your ward to complete homework, या ऐसे भी नोट कर सकते हैं dear parents please check diary of your ward regularly. अब आपको दूसरे कमेंट नोट करनी है, यदि टेस्ट करवाना हो तो आप डायरी कैसे लिखवाएंगे, सीखते हैं। Tomorrow will be test, आपने बच्चे की डायरी में क्या नोट करी या जनरल मैसेज the tomorrow will be test, या ऐसे भी लिख सकते हैं there will be test tomorrow, या ऐसे भी लिख सकते हैं first unit test will start from Monday. अगर हाफ ईयरली एग्जामिनेशन की बात होगी तो आप लिख सकते हैं half yearly examination will start from 10th of October. Annual examination की बात होगी तो आप लिखेंगे annual examination will start from 1st of March. यदि किसी फेस्टिवल के लिए मैसेज लिखना हो तो आप लिख सकते हैं tomorrow will be holiday. अगर फेस्टिवल का नाम मेंशन करना हो तो लिख सकते हैं tomorrow will be holiday on the occasion of Mahashivratri. आप ऐसा भी लिख सकते हैं इन केस आपका स्कूल कई दिनों तक की छुट्टी में होता है तब उसके लिए आप मैसेज ऐसे नोट करेंगे the school will remain closed from Thursday to Saturday, या ऐसे भी लिख सकते हैं the school will remain close from 15th of March to 17th of March. और फिर उसके बाद ये भी नोट कर सकते हैं the school will reopen on Monday at its usual time.
The school will reopen on Monday at its usual time. यदि बच्चा किसी वैल्यूएबल थिंग्स के साथ आता है, फॉर एग्जाम्पल बच्चे के पास मोबाइल पाई गई, गोल्डन रिंग पाई गई, गोल्डन चेन पाई गई, तो आप उसकी डायरी में कंप्लेन ऐसे नोट करेंगे, dear parents don't send your wards with any valuable things, या ऐसे लिख सकते हैं, dear parents please check properly bags और pockets of your wards before sending them school. अब आपको दूसरी कमेंट क्या नोट करनी है, यदि पेरेंट्स मीटिंग का कोई मैसेज लिखना हो तो आप बच्चों की डायरी में लिखवा सकते हैं, dear parents there will be teacher parents meeting on this Saturday, don't miss it. आपने क्या नोट करी, dear parents there will be teacher parents meeting on this Saturday, don't miss it. यदि बच्चे की बुक्स कॉपीज प्रॉपर तरीके से कवर नहीं है तो आप डायरी में कंप्लेन ऐसे नोट करें, please cover your books and copies properly, please cover your books and copies properly. यदि बच्चा लंच बॉक्स लेके नहीं आया है तो आप उनकी डायरी में कंप्लेन कैसे नोट करेंगे, लाइक सीखते हैं, dear parents please send your wards with proper lunch box, dear parents please send your wards with proper lunch box. यदि बच्चे का रीडिंग स्किल कमजोर हो तो डायरी में कंप्लेन कैसे नोट करेंगे, please make reading at least for an hour, please make reading at least for an hour. अब आखिर में होमवर्क डायरी में कैसे लिखवाना है ये हम आपको बता देते हैं। आप स्क्रीन पे देखें, मैंने वो पेज दे दी है, लिखा है होमवर्क ऑब्लिक असाइनमेंट, उसके नीचे है डेज और डेट। तो जब भी आप डायरी फिलअप करवाएं तो डेज के आगे डे का नाम लिखें और डेट के आगे डेट लिख दें। उसके बाद से डायरी ऑब्जर्व करें, पीरियड फर्स्ट सेकेंड थर्ड जिस बेल में आप जाते होंगे उसके ठीक आगे लिखा है book oblique subject. For example अगर पहली बेल आपकी मैथ्स की है तो आप बुक ऑब्लिक सब्जेक्ट के नीचे मैथ्स लिखेंगे और उसके बाद क्लास एक्टिविटी, यानी आप क्लास में क्या करें, क्या करवाया आपने क्लास में, वो आपको फिलअप करना होगा। और दूसरा उसके आगे home work oblique assignment. For example देखिए, मैंने फर्स्ट बेल में मैथ्स पढ़ाई और हमने पढ़ाई है क्लास में, तो आप क्लास एक्टिविटी के नीचे लिखेंगे टीचिंग और होमवर्क क्या दे दिया आपने, सॉल्व एक्सरसाइज नंबर 13.2। अब आप दूसरी बेल में किसी क्लास में गए हैं, उसमें आपने इंग्लिश पढ़ाई है और क्लास एक्टिविटी में क्या करी आपने, उस दिन कॉपी चेक करी है, तो आपने लिख दी है क्लास एक्टिविटी में कॉपी चेकिंग और होमवर्क क्या दे दी, रिवाइज लेसन नंबर 8।
अब ऐसी तीसरी बेल में आप गए साइंस पढ़ाएं, तो आपने क्लास करी, क्लास में एक्सप्लेन यानी कि कोई लेसन को आपने एक्सप्लेन करी है और फिर होमवर्क क्या दे दिया आपने, लर्न लेसन नंबर 7। ऐसे जिस बेल में जाएंगे उनके सब्जेक्ट्स के नाम लिखेंगे, क्लास एक्टिविटी क्या कराई वो नोट करेंगे और फिर होमवर्क क्या दी आपने ये नोट करके बिल्कुल नीचे आके आप टीचर सिग्नेचर पे जाएंगे, डायरी को चेक करेंगे और फिर अपना साइन करके उनकी डायरी वापस करेंगे। तो ये रहे डायरी कैसे लिखवाएं या कंप्लेन कैसे लिखवाएं। मुझे उम्मीद है कि ये सेशन आपको बेहद पसंद आएगा और आपके लिए बड़ी ही यूजफुल होगा। So thank you, thank you very much.